नमस्कार दोस्तों स्वाज़ेत है आपका इस्टडी फर सिविल सर्फिस में और इस वीडियो हम देखेंगे विच इस दा मोस्ट अबंडेंट इलिमेंट इन यूनिवर्स अर्थ एंड और बॉडी मतलब यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा अबंडेंट कौन है अर्थ में प पूरे ब्रह्मांड में वो है और ये पूरे ब्रह्मांड के मास का करीवन थ्री फोर्ट है उसका 75% है और और सेकेन्ड नमबर घेलियम का करीबन प्र जो जितना बचा 25% के आऊसपास है और फिर तो थोड़ा बोत इमाउंट पे बचा है वह है ऑक्सीजन तो तीन अगर आप देखें यूणिवर्स में सबसे ज्यादा जो अबंडेंट इलिमेंट है पूरी उनिवर्स में वह है इट्रोजन फिर सेकेंड नमबर पे लिया मूर फिर है थर्ड नमबर पे आउक्सीजन फिर हम पूरे अर्थ की बात करेंगे composition की chemical composition की देखे by weight और यह by mass यहाँ पर देख रहा है सबसे ज़्यादा by mass है यहाँ पर अर्थ में abundant element है oxygen और यह अर्थ के mass का खरीबर 46.6% occupy करता है second position पर सिलिकॉन और यह अर्थ के mass का 27.7% यह occupy करता है third number पर है aluminium देखे इसमें एक doubt है यहाँ पर कि अगर आपसे पूचा जाएगा कि most abundant element पूरे अर्थ में कौन सा है वो है oxygen लेकिन अगर पूचा जाएगा कि most abundant metal कौन सा है तो वो है aluminium यह तहां में किएगा क्योंकि oxygen silicon metal नहीं है और इसमें इस abundant list में third number पर आता है है aluminium तो अगर सबसे ज्यादा है अर्थ में element कौन सा है तो वो oxygen है second सबसे ज्यादा abundant कौन सा है वो है silicon और अगर सबसे ज्यादा abundant metal पूचा गया है तो वो है aluminium और aluminium वैसे अर्थ में third most abundant element element है और यह मास्क बात हो रही है अर्थ के फिर अगर देखें अगर हमारी body में human body में सबसे आदा abundant element है वो है oxygen और oxygen करीब हमारे weight का 65% occupy करता है second number पे है इसमें carbon 18% के साथ और थाड़ नमबर पे hydrogen तो यह तीनों चीज़े अग्याद रखेगा पूरे universe की बात करेंगे तो सबसे आदा abundant element कौन सा है hydrogen second number पे helium third number पे है oxygen और अगर पूरे earth की बात करेंगे तो सबसे आदा abundant कौन सा है oxygen silicon और aluminium लेकिन oxygen most abundant element है लेकिन aluminium अगर पूचेंगे कि most abundant metal कौन सा है तो में human body की बात करेंगे तो सबसे आदे बंडेंट है oxygen फिर क्वार्बन और फिर है hydrogen यह देखिए बहुत सिंपल फैक्ट है लेकिन कई बार confusion रहता है इसी लिए मैंने ऐसे वीडियो बना रहा हूं साइस्स में जो आपको जैसे मैंने इससे फेले और इसके बाद यह बना दिया है तो यह science के confusion दूर कर निकले जादा ज्यादा like करके share कर दिएगा thank you for listening